हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Ayurveda beauty junction में। दोस्तों, हम परमपिता परमात्मा से आपके अच्छे स्वस्थ व सुखद जीवन की कामना करते हैं। दोस्तों, जिस औषधि के विषय में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ वह बहुत ही रामबाण औषधि है। उस औषधि के विषय में जानकर विज्ञान जगत भी हैरानी में पड़ गया था। दोस्तों, उस औषधि के गुणों से आप यथावत रूप से परिचित नहीं हैं। उस औषधि के फल को फलों का राजा कहा जाता है। यदि आप कहीं भी उस औषधि को देखें तो उसे खरपतवार की श्रेणी में न गिनते हुए उसे सुरक्षित संभाल कर रखें। दोस्तों, उस औषधि के फ़ायदे बताने से पहले आपसे कहना चाहूँगा, यदि आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएँ। जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी आपको तुरंत प्रभाव से मिल सके। साथियों, शुरू करते हैं। उस औषधि का नाम है आम। जी हाँ साथियों, आम। अब हम आपको आम के फ़ायदे बताएंगे। आम के जड़ से लेकर फल, फल से लेकर टहनी व पत्थर तक सभी हमारे लिए रामबाण औषधि का कार्य करते हैं। जो व्यक्ति किसी भी कारण से जल जाते हैं और उनको फफोले से पड़ने लगते हैं, यदि वो व्यक्ति आम के पेड़ की राख को लेकर, पत्तों की राख को लेकर उसका सेवन गोला के तेल में मिलाकर अपने जले हुए स्थान पर करते हैं तो वह अपनी इस समस्या से बिल्कुल निजात पा सकते हैं। साथ ही इसमें बताएंगे हम आपको कि सांस लेने में दिक्कत, जिन व्यक्तियों को सांस लेने में दिक्कत होती है, यदि वो व्यक्ति आम की पत्तियों और टहनियों को लेकर उसे जलाकर उससे निकलने वाले धुएं का सेवन करते हैं तो वह अपनी इस समस्या से बिल्कुल निजात पा सकते हैं। इसमें में हम आपको बताएंगे कि पथरी, जिन व्यक्तियों को पथरी की समस्या है, गुर्दे में उनकी में स्टोन है, यदि वो व्यक्ति आम की पत्ती, फल व छाल का काढ़ा बनाकर खाली पेट उसका इस्तेमाल करते हैं और एक गिलास की मात्रा में आपको इसका इस्तेमाल करना है। तकरीबन एक सप्ते तक आपको यह प्रक्रिया करनी है तो आप अपनी इस समस्या से बिल्कुल निजात पा सकते हैं। साथ ही इसी में हम आपको बताएंगे मुंह में छाले, जिन व्यक्तियों के मुंह में छाले हैं, यदि वो व्यक्ति आम की कच्ची कच्ची पत्तियों का सेवन रोज़ाना खाली पेट करते हैं तो वह अपनी इस समस्या से बिल्कुल निजात पा सकते हैं। यह उनके लिए रामबाण औषधि का कार्य करेगी। धन्यवाद साथियों, यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। अब आपको मिलेंगे आगे नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।